नमस्कार प्यारे छात्रों, आप हैं Rajkumar Patel sir YouTube channel पर। हम पढ़ रहे हैं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका। आज हम पढ़ेंगे कक्षा आठवीं की गणित पुस्तक का जो सबसे लास्ट में परिशिष्ट है, गणित की वैकल्पिक विधियाँ, इसके सवालों को हम हल करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बहुविकल्पीय प्रश्न प्रश्न पहला है, संख्या, यहाँ को एक संख्या दी है कि घनमूल का इकाई अंक होगा। इस संख्या की घनमूल का इकाई का अंक होगा तो यहाँ हम पीछे के अंक से करेंगे स्टार्ट, तो यहाँ तीन है तो यहाँ इसका अंक होगा सा, सात। सी विकल्प को हम सही करेंगे। प्रश्न क्रमांक दूसरा है, संख्या चार हज़ार तीन सौ छप्पन के वर्गमूल का इकाई अंक होगा, तो इस संख्या के वर्गमूल का इकाई अंक होगा चार या छः, ये ऑप्शन को हम सही करेंगे। प्रश्न क्रमांक तीसरा है, संख्या सात हज़ार चार सौ तीन का बीजांक होगा, तो बीजांक का अर्थ होता है सभी अंकों का जोड़, सात चार ग्यारह ग्यारह और तीन होगा कितना, चौदह। चौदह को हम फिर एक और चार को और जोड़ेंगे तो आ जाएगा पाँच। डी ऑप्शन हमारा सही होगा पाँच। प्रश्न क्रमांक चौथा है, स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ का जन्म किस राज्य में हुआ था? इसका सी विकल्प सही है, तमिलनाडु में हुआ था। पांचवा प्रश्न है, सबसे छोटी रामानुजन संख्या है, सबसे छोटी रामानुजन संख्या है एक हज़ार सात सौ उनतीस, बी विकल्प को हम सही करेंगे। आगे प्रश्न क्रमांक छठवां है, सूत्र एकाधिकेन पूर्वेण के प्रयोग से पचासी का वर्ग का मान ज्ञात कीजिए। एकाधिकेन पूर्वेण का अर्थ है एक अधिक, तो यहाँ पचासी लिखा है, आठ का हम एक अधिक करेंगे तो आठ गुणित नौ करेंगे और पाँच गुणित पाँच करेंगे, तो पाँच गुणित पाँच करेंगे पच्चीस आएगा, नौ आठ हो जाएगा बहत्तर। इन दोनों को जोड़ के लिखेंगे तो सात हज़ार दो सौ पच्चीस हमारा इस संख्या का वर्ग निकल आएगा। प्रश्न क्रमांक सातवां है, सूत्र यावत ऊनम तावत ऊनी कृत्य वर्गम चा योजयत का प्रयोग कर सत्रह का वर्ग एक पंक्ति में हल कीजिए। सबसे पहले हम यावत ऊनी तावत ऊनी कृत्य में सबसे पहले विचलन निकालते हैं, तो सत्रह का विचलन दस से निकलेगा, सौ से नहीं निकलेगा क्योंकि सौ के बहुत दूर है यह संख्या, वो दस के करीब है। तो यहाँ हम सत्रह माइनस दस करेंगे आएगा सात। सबसे पहले फॉर्मूला लिखेंगे, संख्या का वर्ग बराबर संख्या धन ऋण विचलन प्लस माइनस विचलन का वर्ग। सत्रह का वर्ग बराबर सत्रह धन सात और यहाँ लिखेंगे सात का वर्ग, सात का वर्ग हो जाएगा उनचास, वो सत्रह में हम सात को जोड़ेंगे तो आ जाएगा चौबीस। अब ये जो चार हैं इनको हम इकाई का अंक नौ लिखेंगे और चार को चौबीस में जोड़ेंगे तो हो जाएगा अट्ठाईस, तो हमारा सत्रह का वर्ग आ जाएगा दो सौ नवासी। यह हमारे प्रश्न का आंसर होगा। प्रश्न क्रमांक आठवां है, सूत्र एक न्यूनेन पूर्वेण का प्रयोग कर से निन्यानवे का वर्ग ज्ञात कीजिए। यहाँ एक न्यूनेन पूर्वेण का प्रयोग हमें करना है। सबसे पहले हम लिखेंगे निन्यानवे का वर्ग बराबर निन्यानवे गुणित निन्यानवे। एक न्यूनन यानी एक कम करना है तो निन्यानवे से हम एक कम करेंगे तो अंठानवे, और अब हम निन्यानवे में से अंठानवे घटाएंगे तो आएगा जीरो एक। तो अब हमारा आंसर आएगा निन्यानवे का वर्ग बराबर अंठानवे, ये वाला हमने अंठानवे लिखा और ये जीरो एक को मिला के लिखेंगे तो नौ हज़ार आठ सौ एक हमारे आंसर आ जाएगा।
प्रश्न क्रमांक नौवां है, इकतालीस का वर्ग द्वंद्व योग विधि से ज्ञात कीजिए। हमें द्वंद्व योग विधि से इकतालीस का वर्ग निकालना है। सबसे पहले हम इकतालीस को चार भागों में लिखेंगे, चार, फिर चार गुणित एक यानी दोनों संख्याएं, चार एक और एक इकतालीस और एक इकतालीस। ये हमने तीन वर्ग बना लिए, चार, चार पे एक इकतालीस और एक। अब हम इकतालीस का वर्ग बराबर लिखेंगे, यानी पहली संख्या का ये जो हमने समूह बनाया है पहली का वर्ग, फिर दूसरी संख्या को लिखेंगे दो गुणित चार गुणित एक और फिर तीसरी का यहाँ वर्ग। एक का वर्ग एक आ जाएगा, एक का गुणा चार में करेंगे चार आएगा, चार का गुणा जब हम दो में करेंगे तो आठ आ जाएगा और चार का वर्ग हो जाएगा सोलह। अब इन सबको हम जोड़ के लिखेंगे, इकाई का अंक एक, आठ और सोलह, ये वैसे की वैसे, तो इकतालीस का वर्ग होगा एक हज़ार छः सौ इक्यासी। यह हमारे प्रश्न का आंसर होगा। प्रश्न क्रमांक दसवां है, दो सौ नवासी का वर्गमूल विलोपनम विधि से ज्ञात कीजिए, क्रिया विधि भी लिखिए। हमने यहाँ दो सौ नवासी का वर्गमूल निकाला है। सबसे पहले हम दो दो की जोड़ी बनाएंगे पीछे से, तो नवासी की एक जोड़ी बन जाएगी और यहाँ दो की जोड़ी नहीं बनेगी तो उसके आगे हम लिख लेंगे शून्य। अब हम देखेंगे यहाँ तेरह या ये सत्रह के बराबर है। दो सौ नवासी का बीजांक आएगा एक, इन सबको जोड़ेंगे दो और आठ दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस को जब हम जोड़ेंगे तो आएगा नौ और एक दस, दस में एक आ जाएगा बीजांक। अब तेरह का बीजांक बराबर होगा चार का वर्ग बराबर सोलह, चार का वर्ग होता है सोलह, एक और छः को जोड़ेंगे तो आएगा सात, अतः सत्रह का बीजांक वर्ग बराबर आठ का वर्ग। तो अब आठ का वर्ग होगा चौंसठ, चौंसठ को जब हम जोड़ेंगे बीजांक को तो छः चार दस, दस एक और शून्य जोड़ेंगे तो आएगा एक, यानी हमारा बीजांक यहाँ भी आ जाएगा एक। इसलिए दो सौ नवासी का वर्गमूल होगा सत्रह। ये हमारे इस प्रश्न का आंसर होगा। प्रश्न क्रमांक ग्यारहवां है, तेईस का घन सूत्र ए धन बी का पूरे का घन बराबर ए का घन धन तीन ए वर्ग बी धन तीन ए बी का वर्ग धन बी का घन की सहायता से ज्ञात कीजिए। यहाँ हमें तेईस का निकालना है तो ए के स्थान पर लिखेंगे हम दो, यानी ए बराबर दो और बी बराबर तीन रखने पर सबसे पहले हमने लिखा फॉर्मूला ए धन बी का घन बराबर ए का घन। यहाँ हम ए और बी का मान रख रहे हैं, ए का मान है दो और बी का मान है तीन, ए का घन यानी दो का घन, तीन ए वर्ग बी, तो यहाँ तीन, ए का मान दो और यहाँ ये वर्ग और बी का मान तीन, फिर ये तीन, ए का मान दो, बी का वर्ग है तो हमने तीन का वर्ग लिखा, बी का घन तो तीन का घन। अब हम जब इसको हल करेंगे तो आप यहाँ देखें पीछे से हल करेंगे तो तीन का घन सत्ताईस, तीन का वर्ग नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह तिया चौवन, यहाँ लिखेंगे चौवन, और यहाँ छत्तीस तो तीन दो का वर्ग चार, चार तिया बारह और बारह तिया छत्तीस और दो का घन जो होता है वो आठ होता है। तो इस तरह से आठ, छत्तीस, चौवन और सत्ताईस। अब हम इसको जब हल करेंगे, इन सबको जोड़ेंगे तो ये संख्या आ जाएगी हमारी तेईस का घन बराबर।
पहले हमने यहाँ सात लिखा, दो को अब हम चार में जोड़ेंगे तो हो जाएगा छः, पाँच को हम छः में जोड़ेंगे तो हो जाएगा ग्यारह, हासिल किया जाएगी एक, तीन और तीन और आठ ग्यारह और एक हासिल की तो बारह। इस तरह से हमारा आंसर आएगा बारह हज़ार एक सौ सड़सठ, तेईस का वर्ग निकल आएगा। आगे देखें प्रश्न क्रमांक बारहवां है, आठ सौ पैंतालीस का वर्ग द्वंद्व योग विधि से ज्ञात कीजिए। अब हमें आठ सौ पैंतालीस के समूह बनाने पड़ेंगे, आठ चौरासी, फिर आठ सौ पैंतालीस और फिर पैंतालीस और फिर पाँच। अभी जैसे हमने चार सौ इकतालीस के बनाए थे, इसी प्रकार से अब हम इनके वर्ग बनाएंगे और इस फॉर्मूले को लिखेंगे। आठ सौ पैंतालीस का वर्ग बराबर पहली संख्या का वर्ग यानी आठ का वर्ग, दो गुणित आठ गुणित चार, दो गुणित आठ गुणित पाँच धन चार का वर्ग, दो गुणित चार गुणित पाँच और फिर पाँच का वर्ग। अब हम इस सबको जब हल करेंगे, पाँच का वर्ग पच्चीस हो जाएगा, यहाँ पे पाँच चौके बीस और बीस दूनी चालीस हो जाएगा, चार का वर्ग सोलह और पाँच अट्ठे चालीस, चालीस का दो में गुणा करेंगे अस्सी, अस्सी और सोलह जोड़ेंगे तो छियानवे। इसी प्रकार से आठ दूनी सोलह, सोलह चौको चौंसठ और आठ का वर्ग चौंसठ। अब हम इन सबको जोड़ लेंगे तो इकाई का अंक पहले यहाँ पाँच, ये दो जो हैं वो इस साइड आएंगे तो जीरो में जुड़ जाएंगे तो दो आ जाएगा, चार और छः दस का शून्य लिखेंगे, हासिल की एक आ जाएगी, नौ और चार तेरह और एक हासिल की चौदह, हासिल की फिर से एक आ जाएगी, छः चार दस और एक हासिल की तो ग्यारह, एक हासिल की छः में जोड़ेंगे तो आ जाएगा सात। एक इस तरह से हमारा आंसर आएगा सात लाख चौदह हज़ार पच्चीस। यह हमारे इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। आगे देखें प्रश्न क्रमांक तेरहवां है, विलोपनम विधि से उनतीस हज़ार सात सौ इक्यानवे का घनमूल ज्ञात कीजिए, क्रिया विधि भी लिखिए। सबसे पहले हम जोड़ी बनाएंगे, यहाँ लिखेंगे, आप देखें विलोपनम विधि से हमें घनमूल ज्ञात करना है। वर्गमूल में हम दो दो की जोड़ी बनाते हैं, घनमूल में हम तीन तीन की जोड़ी बनाएंगे। यहाँ से इसका हमने घनमूल लिखा, आप चाहें तो इसे इस प्रकार से यहाँ लिख सकते हैं। आप देखेंगे उनतीस, ये पहली जोड़ी जो है उनतीस, उनतीस जो है वो तीन के घन के करीब है। तीन का घन होता है सत्ताईस और चार का घन चौंसठ होगा, तो चौंसठ से बहुत ज़्यादा पीछे है, तो यहाँ तीन का घन के करीब है तो हम यहाँ लिखेंगे तीन, और एक का घन एक ही होता है तो हमने लिखा यहाँ इकतीस। अब हम चेक करेंगे, इनके बीजांकों को जोड़ेंगे इन अंकों को, और फिर हम इकतीस के बीजांक निकालेंगे, अगर बराबर आएंगे तो हमारा ये आंसर इकतीस सही हो जाएगा। सबसे पहले हमने दो नौ ग्यारह, ग्यारह में सात जोड़ेंगे अठारह, अठारह में नौ जोड़ेंगे सत्ताईस और एक और जोड़ेंगे तो अट्ठाईस। अब अट्ठाईस को हम आठ और दो जोड़ेंगे तो आएगा दस, और यहाँ आ गया बीजांक एक, शून्य में एक जोड़ा एक आएगा, तो इस संख्या का बीजांक आया एक। अब हम इकतीस का बीजांक निकालेंगे, इकतीस का बीजांक बराबर तीन और एक चार, यहाँ हमने लिखा तीन और एक जोड़ेंगे तो चार, चार का घन कितना होता है चौंसठ। अब चौंसठ छः चार कितना होगा दस। अब एक और शून्य एक ही आ जाएगा, यहाँ भी एक आ रहा था, यहाँ भी एक आ रहा था। इस तरह से हमारा इस विलोक्रम विधि से उनतीस हज़ार सात सौ इक्यानवे का जो घनमूल होगा वो इकतीस होगा। ये हमारा सही आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक चौदहवां है, दो एक्स का वर्ग माइनस तीन एक्स धन चार का एक्स वर्ग धन दो एक्स धन एक से गुणा ऊर्ध्व तिर्यक द्वारा ज्ञात कीजिए। यहाँ ऊर्ध्व तिर्यक विधि से हमें इसका गुणा करना है। आप देखें हमने इसको एक पेज में हल किया है। सबसे पहले आप यहाँ देखें हमने प्रथम पदों का गुणा किया है। आप यहाँ देख रहे हैं प्रश्न में था दो एक्स वर्ग और दूसरे पद में था एक्स वर्ग। हमने पहले पहले पद का गुणा किया है आपस में, फिर दूसरे और दूसरे दो पदों का शुरू के दो पदों का गुणा किया, फिर तीनों पदों का गुणा किया, फिर अंतिम दो का किया और फिर लास्ट के एक पद का यहाँ गुणा किया है। अब आप यहाँ देखेंगे हम दो एक्स वर्ग में एक्स वर्ग का गुणा करेंगे तो गुणा में घातें जुड़ती हैं तो यहाँ दो एक्स के ऊपर चार की घात आ जाएगी। हमने सीधा यहाँ गुणा किया। अब आप यहाँ देखेंगे शुरुआत के दो पदों का गुणा किया, दो एक्स वर्ग माइनस तीन एक्स में एक्स वर्ग धन दो एक्स का गुणा किया, तो इस तरह से ये तीर के निशान आप देख रहे हैं आपस में हमने गुणा किया है। एक्स वर्ग का गुणा हमने किया माइनस तीन एक्स में तो यहाँ माइनस तीन एक्स का घन हो गया। दो एक्स का गुणा दो एक्स वर्ग में करेंगे तो चार एक्स का घन हो जाएगा। ये हमारा आ गया यहाँ। अब ये बीच के तीनों पदों का गुणा किया है तो दो एक्स का वर्ग माइनस तीन एक्स धन चार और एक्स वर्ग धन दो एक्स धन एक, तीर के निशान से आप देखेंगे इस संख्या का एस में, इस संख्या का एस में और ऊपर बीच वाली संख्या का ऊपर नीचे गुणा। अब देखें आप एक्स वर्ग का दो एक्स वर्ग में गुणा करेंगे तो दो एक्स का वर्ग यहाँ आ जाएगा, दो एक्स वर्ग का एक में गुणा करेंगे तो दो एक्स वर्ग आ जाएगा, यहाँ से हमने यहाँ गुणा किया। फिर एक्स वर्ग का चार में गुणा करेंगे तो एक्स वर्ग का जब चार में गुणा करेंगे तो चार एक्स वर्ग आएगा और बीच वाला माइनस तीन एक्स का माइनस प्लस दो एक्स में करेंगे तो माइनस छः एक्स का वर्ग आएगा। इस तरह से ये संख्या आ जाएगी। अब पीछे वाले पदों का गुणा करेंगे माइनस तीन एक्स धन चार दो एक्स धन एक, इसका ऐसे गुणा करेंगे तिरछा आप देख रहे हैं तो तीन माइनस तीन एक्स का एक में गुणा करेंगे माइनस तीन एक्स और दो का गुणा चार में करेंगे तो आठ एक्स आ जाएगा। अब चार का गुणा एक में करेंगे तो चार एकम चार आएगा। अब इसको हम यहाँ जोड़ के लिख सकते हैं तो यहाँ एक्स का घन छः एक्स वर्ग माइनस छः एक्स वर्ग और पाँच एक्स। आप यहाँ देखें दो एक्स के ऊपर चार की घात थी, यहाँ चार एक्स के ऊपर तीन की घात माइनस तीन एक्स का घन, तो यहाँ चार में से तीन घट जाएंगे तो यहाँ केवल एक्स बचेगा, ये संख्या वैसी पहले से ही बची रहेगी। यहाँ दो एक्स का वर्ग माइनस छः एक्स का वर्ग धन छः चार एक्स का वर्ग था, माइनस के हैं छः एक्स वर्ग और प्लस के भी हैं छः एक्स वर्ग, तो यहाँ छः एक्स वर्ग और माइनस छः एक्स वर्ग, तो यहाँ आ जाएगा जीरो। यहाँ ऋण के तीन एक्स और प्लस के हैं आठ एक्स, तो प्लस के बचेंगे पाँच एक्स और ये चार वैसे ही के वैसे रहेंगे। अब आप देखें यहाँ हमारे पास संख्या बची है दो एक्स के ऊपर चार की घात धन एक्स के ऊपर तीन की घात धन पाँच एक्स ये वाले और धन चार। इस तरह से इनका गुणा जो गुणनफल आएगा, हमारा जो प्रश्न था इसका गुणनफल होगा दो एक्स के ऊपर चार की घात धन एक्स का घन धन पाँच एक्स धन चार, ये हमारे प्रश्न का आंसर होगा। पंद्रहवां प्रश्न है नौ सौ छियानवे का घन को निखिलम सूत्र से हल कीजिए। यहाँ नौ सौ छियानवे का हमें घन निकालना है और निखिलम सूत्र से हमें इसका घन निकालना है। इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, विचलन निकालेंगे। नौ सौ छियानवे का घन तो विचलन देखेंगे हम, यह संख्या जो है एक हज़ार के करीब है। नौ सौ छियानवे माइनस एक हज़ार तो यहाँ माइनस की चार आएंगे, ये हमारा विचलन होगा। फॉर्मूला रखेंगे, संख्या का घन बराबर संख्या धन दो गुणित विचलन तीन गुणित विचलन का वर्ग और विचलन का घन, ये हमारा यहाँ तक है फॉर्मूला। अब हम इसमें मान रखेंगे नौ सौ छियानवे का घन बराबर संख्या नौ सौ छियानवे धन दो गुणित विचलन है माइनस चार, तीन गुणित माइनस चार का वर्ग यानी विचलन का वर्ग, फिर है माइनस चार का घन। अब हम इन सब का घन करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ देखेंगे नौ सौ छियानवे माइनस चार का गुणा जब प्लस दो में होगा तो माइनस के आठ आ जाएगा, चार का वर्ग होगा सोलह और सोलह का गुणा तीन में करेंगे, ये वर्ग माइनस का वर्ग जब होगा तो प्लस हो जाएगा, सोलह तिया अड़तालीस, और यह माइनस चार का जब हम घन करेंगे तो ये आ जाएगा चौंसठ। इस प्रकार से अब हम जब इन सबको जोड़ेंगे तो छियानवे में से पहले हम माइनस के आठ घटा लेंगे तो यहाँ आएगा नौ सौ अट्ठासी और ये अड़तालीस और ये है चौंसठ। छात्रों चूँकि हमें यहाँ घन करना है तो हम प्रत्येक संख्या को तीन अंकों में बनाएंगे। यहाँ भी हमने आगे शून्य लिख लेंगे और यहाँ भी शून्य लिख लेंगे। ये शून्य अड़तालीस और ये शून्य चौंसठ का ऊपर बार, बार का मतलब है ये संख्या में जो चौंसठ है ये लास्ट में हमें घटानी है। यहाँ नौ सौ अट्ठासी, यहाँ जीरो अड़तालीस और ये जीरो चौंसठ के ऊपर बार लगा है। अब इन सब संख्याओं को हम एक साथ लिखेंगे, नौ सौ अट्ठासी, जीरो अड़तालीस और जीरो चौंसठ। अब इस चौंसठ को हम लास्ट में घटाएंगे, इस पूरी संख्या से चौंसठ घटा लेंगे तो यहाँ ये संख्या आ जाएगी। और अब हम इस संख्या में से जब चौंसठ घटाएंगे तो ये हमारी संख्या आएगी अंठानवे करोड़ अस्सी लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ छत्तीस। ये हमारे इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। इस तरह से प्यारे छात्रों, इस वीडियो के माध्यम से हमने गणित के सवालों का जो परिशिष्ट नामक पाठ था, जिसका नाम था गणित की वैकल्पिक विधियां, इसके सवालों को हल किया और इस तरह से इस पुस्तक का भी हमने संपूर्ण हल आपको अपने चैनल पर बताया। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।